मानने अज़ेक दिये कोई इस बात से दिनकार नहीं कर सकता है कि देश चुनोतियों से लोहा लेने के लिए हर पर कोशिश करता रहा है कभी कभी चुनोतियों की तरब न देखने की भी आतते देश ने देखी है चुनोतियों को चुनने का सामर्थ नहीं ऐसे लोगों को भी देखा है लेकिन आज दुनिया की भारत के पास से जो पेच्छा है हम अगर चुनोतियों को चुनोती नहीं देगे अगर हम हिम्बत नहीं दिखाते और अगर हम सब को साथ लेकर के आगे चलने का गती नहीं बढ़ाते तो शायद देश को अनेक समस्याओं से लंबे अर्से तक जूज ना पड़ता अगर कॉंग्रेस के रास्ते हम चलते तो पचास साल के बाद भी सत्रू संपत्ती कानून का इंतजार देश को करते रहना है पैटिस साल बाद भी नेक जनरेशन लड़ा को विमान का इंतजार देश को करते रहना है अठाईस साल के बाद भी बेनामी संपत्ती कानून लागून नहीं होगा बीच साल बाद भी चीफ अप डिफेंस स्टाप की नियुक्ती नहीं होगा मानेद देख जी है हमारी सरकार तेज गती की वज़े से है और हमारा मकसद है हम एक नई लकीर बना करके लिक से हट करके चलना चाहते है और इसलिए हम इस बात को भली बाती समझते है कि आजादी के सतर साल के बाद देश लंबा इंतजार करने के लिए तयार नहीं और नहीं होना चाहिए और इसलिए हमारी कोशिश है स्पीड भी बढ़ें स्केल भी बढ़ें डिटर्मिनेशन भी हो और डिसिस्टिवनेश भी हो सेंसिटिविटी भी हो और स्वालिशन भी होना चाहिए हमने इस तेज गती से काम किया है उस तेज गती से काम का परणाम है कि देश की जनता ने पांच साल में देखा और देखने के बाद उसी तेज गती से आगे बढ़ने के लिए फोड़ी अधित ताकत से थागे हमें फिर से सेवा करने का मोका से अगर ये तेज गती न होती तो 37 करोड लोगों के बैंक एकाउंट इतने कम समय में नहीं खुलते अगर गती तेज न होती तो 11 करोड लोगों के घरों में साउचाले का काम पुरा नहीं होती अगर तेज गती नहीं होती तो 13 करोड परिवारों में गैस का चुला नहीं पहुँदे अगर गती तेज न होती तो 2 करोड घर नए नहीं बनते गरीबों के लिए अगर तेज गती नहीं होती तो लंबे अर्से से अटके हुए दिल्ली की सत्रा सो से जादा अवेड कॉलोनिया चालिस लाख से अधिक लोगों की जिन्दगी जो अधर में लटकी हुई थी वो काम पुरा नहीं होता आज उन्हें उनका अपने घर का हग भी मिल गया झालिस